नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC learning point by Singh sir. आज हम करेंगे फेज टेन का जो सीरीज चल रही थी उसमें 2 अगस्त का shift-2 का पेपर, वो भी ट्वेल्थ लेवल का, यानी कि हायर सेकेंडरी लेवल का करेंगे। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। इस वर्ष में सभी प्रकार की कारों का उत्पादन पूरी अवधि के दौरान कुल उत्पादन के औसत के बराबर था। देखो कुल उत्पादन कितना, 300, कितने थे, 2 2 4 से भाग करना है, यानी चार सत्ते अट्ठाईस हो गया, चार पंजे बीस हो गया। तो देखो 75 किस में आ रहा, केवल 2021 में आ रहा। अगला सवाल, भिड़े के कैफे की तुलना में मेहता के कैफे में कितने परसेंट अधिक आगंतुक आए? देखो नाम देखो, ये भिंडे पता नहीं किस तरीके, टोटल कितने हो गए, आठ नौ आठ सत्रह सात हासिल लगा एक छः एक सात हो गया, और ये पाँच एक छः हो गया, ये हो गया छः चार दस की जीरो हासिल लगा एक सात दो नौ हो गया, छः हो गया, एक। कितने ज़्यादा हो रहे हैं, तेरह तेरह, यानी कि तेरह सौ में किसका पूछा गया था, मेहता, यानी कि भाग करना है सोलह सौ नब्बे। तेरह सौ कौन सा आया, परसेंटेज निकालते ना, गुणा सौ करते वो वाला। तो देखो भाग तो जाएगा नहीं, अपना जैसे शुद्ध देसी करते थे ना, ये जीरो हटा दो, गलती क्यों हो रही पता नहीं भाई। अब भाग तो जाएगा नहीं तेरह सौ में, पहले पॉइंट लगाया तो एक जीरो बढ़ा। अब ऑप्शन का सहारा ले, देखो सात पाँच आठ छः सबसे बड़े, सबसे बड़े से करते हैं, सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस हो रहा है, यानी कि अगर नौ नहीं होता तब तो सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस एक सौ तीस में भाग कर सकते थे, लेकिन नौ था तो ये ज़्यादा हो जाएगा। तो अब क्या बचा, सात, सात से करके देख लो, तो वन सिक्सटी नाइन जीरो सात, जीरो सात नाइन तिरसठ, छक्का बयालीस, बयालीस और छः अड़तालीस, सात एक सात चार ग्यारह, बिल्कुल भाग ये चला जाएगा, यानी सात बार वन वन एट थ्री जीरो। जैसे ही हमें सात मिलता ना, आंसर तो हमारा यहीं आ गया। ठीक है, अगला सवाल, रोहन एक धनराशि में से बीमा पॉलिसी पर चौबीस परसेंट, भोजन पर छत्तीस परसेंट, बच्चों की शिक्षा पर अठारह परसेंट और मनोरंजन पर चौदह परसेंट खर्च करता है। वह शेष राशि पाँच सौ चार बैंक में जमा करता है। वह भोजन और बीमा पॉलिसी पर मिलाकर कुल कितनी राशि खर्च करता है? देखो टोटल हंड्रेड मान लो, ठीक है, चौबीस परसेंट उसने खर्च किया, यानी चौबीस और छः तीस हो गया, तीस तीस साठ हो गया, साठ और दस सत्तर, अठहत्तर हो गया, अठहत्तर और दस अठासी, अठासी और चार कितना हो गया, बानवे हो गया। बचा कितना, बानवे खर्च कर दिया, बचा कितना, आठ बचा, यानी कि आठ की वैल्यू पाँच सौ चार है। पूछा क्या गया है, भोजन और बीमा की पॉलिसी, भोजन ये रहा, बीमा की पॉलिसी पर ये रहा, यानी कि छप चौबीस और छः तीस, तीस तीस साठ की वैल्यू निकालनी थी। तो आठ छंग अड़तालीस हो गया, आठ तीन चौबीस हो गया, जीरो छः तीन अठारह, छः छंग छत्तीस एक सैंतीस सौ अस्सी। अगला सवाल, वृत्त की सबसे लंबी जीवा निम्न में से किसके बराबर होती है? त्रिज्या के दो गुने, या तो व्यास के बराबर होगी या तो त्रिज्या के दो गुने के बराबर होगी। अगला सवाल, एक मल्टी स्टोर आउटलेट ने एक हफ्ते में तेरह सौ पचहत्तर आइटम बेचे और 25% का लाभ अर्जित किया। लाभ क्यू संख्या में वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर भी है, तो क्यू का मान बताइए। देखो 25% का लाभ है, यानी कि 125 की वैल्यू थी, थी 1375। जब हमने मान लिया कि 100 और उनका प्रॉफिट 25% मिलाते तो 125 की चीज़ हो जाती, प्रॉफिट कितना हुआ 25, यानी 125 बराबर ये दिया तो 25 बराबर निकाल लो, तो 25 पंजे 125 हो गया, पाँच दूनी दस हो गया, पाँच सत्ते पैंतीस, पचम पच्चीस, यानी कि जो प्रॉफिट आया है वो 275 क्या हो गया, वस्तुओं का प्रॉफिट हो गया, यानी कि 275 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर हो। अगला सवाल, बारह वर्ष पहले राम और लक्ष्मण की आयु का अनुपात इतना था, आज से तेरह वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात इतना होगा, उनकी वर्तमान आयु का योगफल क्या होगा? देखो बारह वर्ष पहले दो अनुपात एक और तेरह वर्ष बाद नौ अनुपात सात। अब देखो पच्चीस साल का डिफरेंस रहा ना, टोटल कितने का रहा पच्चीस साल के, यानी कि इनमें जो डिफरेंस आना चाहिए दोनों में सेम आना चाहिए। तो देखो सेम है, इसमें सात का है, इसमें छः का नहीं है, यानी कि नौ से सात किया दो, दो से एक किया एक, डिफरेंस बराबर कर लो, इसमें दो का गुणा इसमें एक का गुणा, यानी कि दो दूनी चार हो गया, दो एकम दो हो गया, और नौ एकम नौ, सात एकम सात। देखो कितने का डिफरेंस पाँच का, यानी कि पाँच बराबर पच्चीस हो गया, तो एक बराबर पाँच हो गया। ठीक है, अब इनकी निकाल लो, ये पाँच चौकू बीस हो गई और पाँच दूनी दस हो गई, प्लस का बारह करेंगे, प्लस का बारह करेंगे तो ये हो गया दो, दो एक तीन हो गया, दो दो एक एक दो हो गया, दोनों जोड़ दो, दो दो चार तीन दो पाँच, आंसर आ गया प्रेजेंट एज का। अगला सवाल, राहुल एक काम को बारह दिनों में और आयुषी आयुष उसी काम को पंद्रह दिनों में पूरा कर सकता है। यदि वे तीन दिनों तक मिलकर काम करते हैं तो शेष बचे काम का अंश क्या होगा? सिंपल सवाल है, राहुल बारह और आयुष पंद्रह, एलसीएम ले लेंगे तो साठ, बारह पंजे साठ, पंद्रह चौकू साठ, पाँच चार नौ, यानी तीन दिन तक काम किया, नौ तीन सत्ताईस काम कर लिया, काम बचा कितना, दस से सात गया तीन, यहाँ बचा कितना पाँच, पाँच से दो गया तीन, यानी कि तैंतीस काम बचा टोटल साठ से, यानी कि तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, ग्यारह बटे बीस काम बचा है। अगला सवाल, दो संख्याएं पाँच अनुपात सात के अनुपात में है और उनका लघुत्तम समावर्त इतना है, संख्याएं ज्ञात कीजिए। देखो सिंपल बात क्या है कि ऑप्शन देखा, संख्याएं देंगी, संख्याएं के आगे यहाँ पर कुछ भी रामायण लिख दें, संख्याएं निकालनी जो ऑप्शन में दी है उनका अनुपात तो यही होना चाहिए। देखो इसमें पाँच अनुपात सात है, नहीं है, इसमें है बिल्कुल नहीं है, इसमें है नहीं है, इसमें है केवल पाँच अनुपात सात, तो ऑप्शन हमारा यही हो गया। बाकी कैसे करेंगे, देखो फाइव एक्स सेवन एक्स मान लो, एलसीएम लेंगे इनका पैंतीस एक्स हो गया, पैंतीस एक्स बराबर तीन सौ पचासी, तो एक्स बराबर कितना आ गया पैंतीस एकम पैंतीस, पैंतीस एकम पैंतीस, ग्यारह पन्ना पचपन, ग्यारह सत्तर सतहत्तर आंसर हो गया। अगला सवाल, यदि छः जीरो आठ एक्स वाई जीरो एक ऐसी संख्या है जो तीन और ग्यारह दोनों से विभाज्य है तो सैकड़े और दहाई के स्थान पर आने वाले शून्योत्तर अंक क्रमशः होंगे। देखो संख्या क्या थी, six zero eight X Y zero. तीन से डिवाइड करने के लिए आठ छः चौदह प्लस एक्स प्लस वाई ऐसा होना चाहिए कि ये पूरा तीन से डिवाइड हो जाए। ग्यारह से डिवाइड के लिए आठ छः चौदह प्लस वाई यानी कि चौदह वाई, सॉरी प्लस कर लो, चौदह प्लस वाई माइनस का एक्स। अब देखो यहाँ पर एक चीज देखो, चौदह हो गया, यानी कि इसके बाद ऐसा नंबर एक्स वाई जोड़ो कि तीन से डिवाइड हो, छः पाँच ग्यारह, ग्यारह अगर चौदह में जोड़ोगे तो चार एक पाँच हो गया, यानी कि पच्चीस हो जाएगा, तो ये कटेगा तीन से नहीं कटेगा, यानी कि ये दो ऑप्शन तो चले गए, बचे दो ऑप्शन, क्योंकि आठ पाँच तेरह दोनों में सम आ रहा बिल्कुल। अब ऑप्शन में पुट करके देख लो, अगर यहाँ पर तुम पाँच रखते हो, यहाँ पर आठ रखते हो तो ये तीन से तो कट जाएगा, क्योंकि आठ पाँच तेरह, तेरह और आठ इक्कीस, इक्कीस और छः सत्ताईस, तीन से कट गया। ये वाला हमें सेटिस्फाइड करना, यानी कि बाई जगह आठ रख दें, इसमें पाँच रख दें तो चौदह आठ बाईस, बाईस से पाँच गया सत्रह, कटेगा नहीं कटेगा, तो आंसर हमारा ऑटोमेटिक फोर्थ हो जाएगा। अगला सवाल, एक व्यापारी द्वारा पंद्रह परसेंट की छूट की अनुमति है, उन्नीस परसेंट का लाभ प्राप्त करने के लिए उसे क्रय मूल्य से कितना अधिक मूल्य अंकित करना होगा। देखो अब इनको धीरे धीरे डायरेक्ट लिखना स्टार्ट करेंगे। जैसे मार्क प्राइस पर छूट दिया पंद्रह परसेंट की, यानी कि पचासी परसेंट की चीज़ रह गई, और फिर इससे प्रॉफिट चाहिए उन्नीस परसेंट का, ठीक है। तो अब यही चीज़ ऐसे लिख सकते हैं, मार्क प्राइस लिखा, कॉस्ट प्राइस लिखा, जो प्रॉफिट हो रहा है वो मार्क प्राइस के नीचे लिख दो, और जो छूट दी जा रही है वो उसके नीचे लिख दो। सत्रह पना पचासी, सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस, तो कितना रेट बढ़ाया, दो रुपये बढ़ाया, किस पर, पाँच पर, गुणे सौ कर दो, पाँच दूनी दस, बीस दूनी चालीस परसेंट आंसर आ गया। अगला सवाल देखो, बिल्कुल सिंपल सवाल है, एकदम देखते ही प्रैक्टिस इतनी होनी चाहिए समझ में आ जाए। एक्स बराबर मान लो seven point two three, Y बराबर मान लो टू पॉइंट सेवन ठीक है। तो देखो ये एक्स लिखा, एक्स लिखा, एक्स लिखा, ये वाई लिखा, वाई लिखा, ये वाई लिखा, यहाँ एक्स इंटू एक्स हो गया, ये वाई, ये भी एक्स है, ये वाई हो गया, और ये हो गया वाई और वाई। तो देखो लिखा क्या है, X cube plus Y cube upon X square minus का एक्स वाई प्लस का वाई स्क्वायर। अब इसको खोलेंगे तो एक्स प्लस वाई हो गया, एक्स स्क्वायर प्लस का वाई स्क्वायर माइनस का X Y upon X square minus का एक्स वाई प्लस का वाई, ये कैंसिल आउट हो गया, यानी कि इन दोनों को जोड़ना पड़ेगा, जोड़ दो, सात तीन दस की जीरो हासिल लगा एक, सात तीन दस की जीरो हासिल लगा एक, यानी कि आठ दो दस आंसर आ गया। अगला सवाल, किस देश के लिए देश पी के खिलाफ जीते और हारे गए मैचों की संख्या के बीच अंतर सबसे अधिक है? ये देखो पूरा टोटल पी देश को का दिया गया, जीते वाले कौन से हैं, ब्लू, और जो मैचों की संख्या है वो कौन सी है, ये वाली है। देखो अब ऐसा नहीं कि इसमें डिफरेंस निकालने बैठ जाओ कि जीते वाले का डिफरेंस निकालोगे उसके बाद फिर जीते हारे का डिफरेंस देखो, नहीं, डायरेक्ट करना है भाई। यहाँ देखो ब्लू सबसे नीचे और तुम्हें येलो सबसे ऊपर किस में मिल रहा है, सी में मिल रहा है, आंसर तो यही हो गया।
नहीं विश्वास है तो देखो बत्तीस सौ पंद्रह का डिफरेंस बारह से पाँच गया सात बचा, दो से एक गया एक, यानी कि ये एक आ गया। बी में देखो सोलह और चौंतीस, यानी कि चौदह से छः गया आठ बचा, दो से एक गया एक बचा, अठारह आ गया। सी में देखो पंद्रह, पाँच से दो गया तीन बचा, तीन से एक गया दो, तेईस आ गया। ए सी डी और बी, यानी ए सी डी और निकालना हमें, डी देखो नौ से तीन गया दो बचा, सॉरी <laughs> नौ से तीन गया छः बचा, और छः ही आंसर हो गया इसका। सबसे ज़्यादा डिफरेंस किसमें, तेईस। अगर मान लो तुम निकालते मैचों की संख्या से जीते हुए अलग करते, हारे हुए निकालते, फिर भी कोई फर्क नहीं पड़ना। रीजन क्या है कि भैया अब उसने टोटल मैच में आ गए, जो सबसे कम मैच जीता होगा वही सबसे ज़्यादा हारा होगा, यानी कि जो डिफरेंस रहा होगा वो कहीं ना कहीं मैनेज होता रहा होगा। ठीक है, अगला सवाल, एक व्यक्ति टेबल फैन 1800 में खरीदता है, उसे 25% की हानि पर बेचता है। टेबल फैन का विक्रय मूल्य 1800 का था, 25% मतलब एक बटे चार हो गया, यानी चार एक चीज़ तीन में बेचा, तो चार चौको सोलह हो गया, चार पंजे बीस हो गया, यानी जीरो तीन पंजे पंद्रह, तीन चौको बारह, एक तीन। अगला सवाल, तीन सात बारह का चतुर्थानुपाती क्या होगा? देखो दिमाग में होना चाहिए, तीन चौको बारह, सात चौक अट्ठाईस आंसर, यही कटता है, तीन चौको बारह, सात चौक अट्ठाईस, नहीं तो फिर ऐसे कर लो। यही तो प्रैक्टिस होना चाहिए, यहीं आप टाइम बचा सकते हैं। अगर ये भी आप लिख के ही वहाँ सवाल कर रहे हैं ना तो आपको टाइम ज़्यादा लगेगा। अगला सवाल, x प्लस वाई बराबर सत्रह, एक्स वाई बराबर नौ, तो इसकी वैल्यू में निकालनी है। सिंपल है, x cube plus y cube बराबर क्या लिख सकते हैं, x प्लस वाई ब्रैकेट में x square plus y square minus का एक्स वाई। ठीक है, अब यहाँ पर देखो हमें वैल्यू किसकी किसकी पता है, इसकी पता और इसकी पता है, इसकी तो नहीं पता ना, इसकी वैल्यू यहाँ से निकाल सकते हैं बिल्कुल। X square plus y square सत्रह सत्रह दो सौ नवासी माइनस का नौ दूनी अठारह हो जाएगा, नौ से आठ गया एक बचा और आठ से एक गया सात बचा, दो सौ इकहत्तर हो गया। एक्स प्लस वाई सत्रह हो गया, ये दो सौ इकहत्तर हो गया, माइनस का नौ हो गया, ग्यारह से नौ गया दो बचा। अब यहाँ पर देखो एक चीज़ और देख सकते हैं, यूनिट डिजिट से काम हो रहा है, बिल्कुल हो जाएगा, एक पाँच चार पाँच। तो यहाँ पर देखो जैसे ही इतना सॉल्व किया सात दूनी चौदह तो मिल ही गया, बाकी पूरा करना चाहो कर लो, यानी कि छः बचा और यहाँ पर बचा दो, तो सत्रह दूनी चौंतीस की चार हासिल लगा तीन, सत्रह छक्का एक सौ दो, एक सौ दो तीन, एक सौ पाँच हासिल लगा दस, सत्रह दूनी चौंतीस, चौंतीस सौ दस। अगला सवाल, ए बी सी कोण बी और कोण सी के द्विभाजक B I C I I पर मिलते हैं, यदि कोण ए इतना है बी आई सी का मान बताइए। देखो दिमाग में चलना चाहिए, ये सवाल देखो करने वाले नहीं है, मैं अभी भी बता रहा हूँ। अगर आप लोग अब इतने भी प्रैक्टिस नहीं कर पा रहे हैं ना तो फिर गलत बात है। डायरेक्ट यही लिखना चाहिए था, ये आंसर डायरेक्ट आना चाहिए था, नहीं तो चित्र बनाते रहो ये सब करते रहो, नहीं। ठीक है, अगला सवाल, देखो इसमें कॉस थीटा बताना, कॉस थीटा क्या होता है, आधार बटे कर्ण होता है, यानी कि हमें आधार चाहिए सात चौबीस पच्चीस पाइथागोरस हो गया, यानी चौबीस बटे पच्चीस आंसर। इसी में तो टाइम बचना भाई, पेन ही नहीं चलाना है, इन्हीं सवालों में टाइम बचा के तुम्हें जो हार्ड सवाल आ रहे हैं ना उनमें लगाना है। अगला सवाल, चक्रवृद्धि ब्याज की एक राशि दो वर्षों में इतनी, तीन वर्षों में इतनी हो जाती, ब्याज की वार्षिक दर बताइए। अब इसमें कुछ देखो लिखोगे रफ में, दो बराबर तीन बराबर नहीं, डिफरेंस देखो तीन दो एक वर्ष का आ गया, इनमें डिफरेंस, इन दोनों में डिफरेंस निकालो, यानी जीरो हो गया, दो गया, पाँच से दो गया, तीन हो गया, और चार से तीन गया, एक हो गया। तेरह सौ बीस बटे तेरह हज़ार दो सौ गुणे सौ होता है, और ये कितना एक बार यानी दस परसेंट रेट आ गई। यही सिंपल से होता है। अगर कुछ भी दिया जाए, अगर उनके ईयर में डिफरेंस एक साल का आ रहा है तो उन इन दोनों का डिफरेंस करो बटे जो सबसे छोटी वाली ईयर है ना, जो डिफरेंस आएगा उससे डिवाइड कर दो इंटू हंड्रेड, तो यहाँ से तुम्हारी रेट आ जाती है। ठीक है, अगला सवाल, बारह संख्या का औसत पच्चीस है, प्रत्येक संख्या में छः जोड़ा जाए तो नया औसत क्या होगा, पच्चीस छः इकतीस लिखो। इन्हीं सवालों में बचेगा, मैं बता रहा हूँ, इजी सवालों को और इजी बना दो जितना जल्दी कर सकते हो। अगला सवाल देखो, अगर नहीं पता है तो ये देख लो, जैसे मान लो बारह संख्याएं होंगी, सभी में छः जोड़ा गया है, सभी में छः जोड़ा जाएगा तो कुछ नहीं होगा, एवरेज में भी वही छः जुड़ जाएगा, पच्चीस छः इकतीस आंसर हो जाएगा। अगला सवाल, प्रत्येक तीन वयस्क प्रतिदिन दो लीटर दूध और जीरो पॉइंट फाइव के चीनी का सेवन करते हैं और प्रत्येक पांच बच्चों की दैनिक खपत तीन वयस्कों की तुलना में दो गुना दूध और आधी चीनी है। एक परिवार में पांच वयस्क और आठ बच्चे हैं। यदि आधा लीटर दूध के पैकेट की कीमत पच्चीस है और एक किलो चीनी के पैकेट की कीमत अस्सी है तो तीस दिनों के एक महीने के लिए दूध और चीनी पर उनका खर्च कितना हो। देखो पहले तो ये सवाल देखते जैसे ही चार पांच लाइन का इसे छोड़ देते, ठीक है। जब आपके पास टाइम बचता पूरा पेपर करने के बाद, उसके बाद इस पर हाथ रखना था, ठीक है। देखो तीन वयस्क यानी प्रत्येक तीन की बात कर रहा है, यानी कि एक लोग कितना दो लीटर प्लस जीरो पॉइंट फाइव के जी चीनी ले रहे हैं। तो अब यहाँ से देखो कितने वयस्क थे, टोटल पाँच वयस्क थे, यानी कि दस लीटर दूध हो गया और पचम पच्चीस यानी ढाई के जी चीनी हो गई। तीन वयस्कों की तुलना में यानी कि तीन का निकालो, तीन दूनी छः लीटर प्लस और पाँच तीन पंद्रह यानी कि डेढ़ के जी, ये तीन लोग इतनी खपत कर रहे हैं। देखो पांच लोगों क्या हो गया, तीन वयस्क का दो गुना कर दो, छः दूनी बारह लीटर हो गया, और दूध कितना हो गया, चीनी कितनी होगी आधी, यानी कि वन पॉइंट फाइव का आधा यानी पंद्रह बटे बीस, यानी पाँच तीन पंद्रह, पाँच चौकू बीस, ये हो गया तीन बटे चार के जी। तो एक बच्चे पे कितना होगा, डिवाइड कर दो पाँच से, ठीक है। अब यहाँ से देखो इसका टोटल मूल्य निकाल लो, बारह बटे पाँच लीटर यानी पचास रुपये लीटर है, यानी कि ये दस बार चला जाएगा, ये हो गया तुम्हारा एक सौ बीस रुपये। कितने लोगों का एक, टोटल कितने थे आठ, यानी बारह अट्ठे छियानवे, नौ सौ साठ रुपये। चीनी का निकाल लो, तीन बटे पाँच के जी थी, सॉरी गुणे चार और था। अब इसमें देखो गुणा कर दो, कितना चीनी का मूल्य था अस्सी रुपये, यानी कि चार दूनी आठ हो गया, पाँच चौकू बीस हो गया, चार तिया बारह हो गया। ये तो एक के आ गई, आठ लोग थे, बारह अट्ठे छियानवे, यानी टोटल मूल्य कितना हो गया छः नौ छः पंद्रह पाँच, यहाँ से लगा एक दस छप्पन। यहाँ से देख लो दस लीटर यानी पचास लीटर लीट, रुपये लीटर है, पाँच सौ हो गया। ढाई के जी का अस्सी या पच्चीस अट्ठे दो सौ हो गया, टोटल कितना हो गया सात सौ। दोनों के मूल्य जोड़ दो, मूल्य जोड़ दोगे तो कितना आ जाएगा दस छप्पन प्लस सात सौ, यानी छः पाँच सात एक, तो ये आ गया सत्रह सौ छप्पन एक दिन का खर्चा आया। तीस दिन का अगर गुणा करेंगे तो ये बहुत ज़्यादा पहुंच रहा है, जो कि ऑप्शन में नहीं है। तो इन्होंने यहाँ पर ही कुछ गलती की होगी, या तो दस दिन का पूछना चाह रहे होंगे, ठीक है। बाकी आप कैलकुलेशन देख लेना, अगर मेरी तरफ से कोई गलती हो रही होगी तो आप कमेंट में बता देना, मैं उसको रेक्टिफाई करके दोबारा वीडियो बना दूंगा, ठीक है। ये आपके ऊपर मैं छोड़ रहा हूँ, हो सकता है थोड़ी बहुत गलती मुझसे हो गई। चलिए फिर अगला सवाल करते हैं। एक पुलिसकर्मी एक चोर का पीछा कर रहा है जो उससे 840 मीटर आगे है। चोर और पुलिसकर्मी क्रमशः साढ़े सात किलोमीटर प्रति घंटा और 9 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से दौड़ते हैं। गणना करें पुलिस वाले द्वारा पकड़े जाने से पहले चोर कितनी दूरी दौड़ता है। देखो सिंपल सा था, स्पीड में जो रेशियो था 7.5 और 9, यानी 90 कर लो, यानी पंद्रह पना पचहत्तर हो गया, पंद्रह छक्का नब्बे। तो स्पीड में ये हो गया, तो डिस्टेंस में क्या हो जाएगा पाँच और छः का हो जाएगा, क्योंकि एस जब टाइम क्या हो कांस्टेंट हो, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या होता है डी। तो इनका डिफरेंस देखो कितना हो गया एक, यानी कि एक की वैल्यू कितनी दी थी 840 मीटर आगे था, हमें निकालना था चोर का, यानी कि पाँच की वैल्यू, तो जीरो पाँच चौकू बीस हो गया, पाँच अट्ठे चालीस तो बयालीस हो गया, बयालीस सौ क्या हो गया मीटर हो गया। डिवाइड कर दो किससे हज़ार से, तो ये आ जाएगा फोर पॉइंट टू किलोमीटर। अगला सवाल, एक व्यक्ति धारा की दिशा में उनचास किलोमीटर की दूरी सात घंटे में और धारा की विपरीत दिशा में छत्तीस किलोमीटर की दूरी नौ घंटे में तय करता है। धारा की चाल बताना। देखो सत्तू सत्तू उनचास हो गया, यानी कि धारा की चाल प्लस नाव की चाल का कितना आ गया सात, नौ चौक छत्तीस हो गया, यानी कि डिफरेंस कितना आ गया चार आ गया। इसको काट देंगे तो इसमें नाव की चाल आ जाएगी सात चार ग्यारह, यानी कि ए बराबर फाइव पॉइंट फाइव आ गया। किसी में भी रख दो, बी की वैल्यू आ जाएगी वन पॉइंट फाइव, ठीक है। अगला सवाल, टाइपिंग की एक दुकान में ललित नौ दिन में एक किताब टाइपिंग कर सकता है, जबकि अमित आठ दिन में, दोनों एक साथ मिलकर काम कितने दिनों में कर देंगे। नौ हो गया आठ हो गया, एलसीएम लेंगे नौ अट्ठे बहत्तर आ गया, यानी कि इफिशियंसी नौ अट्ठे बहत्तर, आठ ने बहत्तर, नौ आठ कितना हो गया सत्रह, कुछ नहीं बहत्तर में सत्रह से डिवाइड कर दो, सत्रह चौकू कितना हो गया अड़सठ हो गया, बचा कितना है चार बचा है, तो सत्रह दूनी चौंतीस होता है, यानी फोर पॉइंट टू थ्री दिन में कर देगा। अगला सवाल, दस संख्याओं का माध्य जीरो है, यदि इन संख्याओं में अड़तीस और माइनस दो को शामिल किया जाता है तो नया माध्य क्या होगा? कुछ नहीं, ये तो जीरो ही हो गई, यानी अड़तीस से दो गया छत्तीस, टोटल संख्या दस दो बारह हो गई, बारह तीन छत्तीस, आंसर आ गया। अगला सवाल, एक ठोस लंबवृत्तीय बेलन की सामग्री को समान त्रिज्या वाले एक ठोस शंकु के आकार में परिवर्तित किया जाता है। बेलन की ऊंचाई इतनी है तो शंकु की ऊंचाई क्या होती है? देखो पाई आर स्क्वायर है, समान त्रिज्या है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आर एक बटे तीन होता है ना, क्या गलती कर रहा हूँ मैं, आर स्क्वायर इंटू क्या हो जाए कैपिटल एच, ये तो कैंसिल आउट हो गया, पाई से पाई हो गया, एच की वैल्यू फोर पॉइंट फाइव बराबर एक बटे तीन इंटू एच, तीन पंजे पंद्रह, तीन चौकू बारह, तेरह दशमलव पाँच सेंटीमीटर आ गई इसकी हाइट। अगला सवाल, चलिए फेज टेन का एक सवाल और हो गया, एक सवाल नहीं हो गया, एक पेपर और हो गया ट्वेल्थ लेवल का, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और हाँ एक चीज़ याद रखना, बीस नंबर क्वेश्चन देख लेना, अगर कुछ भी गलती हो उसमें तो मुझे बता देना, ऐसा नहीं तो भूल जाओ, ठीक है। फिर पढ़ते रहिए, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद जय भारत।